नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल कॉमिक्स लाइफ में शुरू करते हैं प्रभात कॉमिक्स की एक और मसेदार कॉमिक्स टाइगर और भूत महल पार्ट टू उस व्यक्ती ने प्लास्टिक की थैली का मुह खोला और उस थैली को चद्दर के नीचे सोई मूर्खा नंद के पैरों के पास रख दिया प्लास्टिक की थैली में से सांफ निकला वेटर फूर्ती से दर्वाजी की और बढ़ा बॉस मुझे बहुत बड़ा इनाम देंगे मूर्खा नंद पलंग की नीचे सोया हुआ और पलंग की चद्दर इस परकार किनारे की और लटका रखी थी कि आने वाले की नजर नहीं पढ़ सके पलंग पर तक्क्यों का आदमी बना कर चद्दर ढग दी थी हम सतर्कता काम आई वेटर को दर्वाजी के और बढ़ता देखा तो फूर्ती से निकला और वेटर के और छलांग लगा दी बच के कैसे जाओगे मूर्खा नंद के अचानक हुए हमले के कारण वह संभलना पाया और नीचे गिरा अरे तुम जिन्दा हो मूर्खा नंद ने कूसो का कह ढ़ा दिया वह व्यक्ति बुरी तरह चीखने लगा आह बचाओ उस व्यक्ति की तेज चीखे सुनकर होटल में उपस्तित लोग जमा हो गए होटल मैनेजर ने मूर्खा नंद को रोका प्लीज छोड़ दीजिए आप मुझे बताईए क्या हुआ है आपके साथ इसे पहचानते हैं आप यह वेटर आपके होटल का ही है मैनेजर की आँखे विसमे से फैल गई यह व्यक्ति होटल का वेटर नहीं है लेकिन इसने इसी होटल के वेटर की वर्दी पहन रखी है मूर्खा नंद पलंग की और बढ़ा और उसने एक जटके से चादर खेंची चादर हटते ही पलंग पर कोबन नजर आया प्लास्टिक की थैली में यही साप मेरे लिए लाया था सभी लोग साप को भैबीट से देख रहे थे मूर्खा नंन ने जेब से रिवॉल्वर निकाल कर फायर कर दिया धाएं साप का फन चीथड़े होकर दूर जा गिरा ओह कितना खतरनाक साप था सूजना मिलते ही पुलिस इंस्पेक्टर आ गया आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिस्टर मूर्खा नंन इसकी तलाश कितने ही मामलों में थी एक विशाल हॉल में एक दरजन व्यक्ति उपस्तित थे उची मंच पर बॉस उपस्तित था सभी लोगों को उसने संबोधित किया आज यह विशेश मीटिंग इसलिए बुलाई गई है कि अब हम लोगों के सिर से पानी उपर हो गया है आप लोगों को मालूम है कि मूर्खा नंद और टाइगर हमारी पकड में नहीं आए बलकि हमारे आदमियों को अंदर पहुँचा दिया यह मेरी सतर्कता का परिणाम है कि टाइगर लाग कोशिशों के बावजूत असली अड़े तक नहीं बहुँच सका आप लोगों को कोई ऐसी तरकीब सोचनी है कि टाइगर हमारी पकड में आ जाए सभी आदमी सोच में पड़ गए एक आदमी अपने स्थान पर खड़ा हुआ बॉस मेरे मस्तिष्ट में यह एक योजना आ गई है कैसी योजना टाइगर को फोन किया जाए कि इस स्थान पर अपराधी छुपे हुए हैं वह अपराधियों का नाम सुनते ही चल पड़ेगा टाइगर बेफकूफ नहीं है वह चलने से पहले ऐसे बहुत से इंतजाम कर लेगा कि हमारा प्लान फेल हो जाएगा एक दूसरे आदमी के मस्तिष्ट में यह योजना आई वह उटकर खड़ा हुआ बॉस अचानक टाइगर को घेर कर हमला किया जाएगा नो नो टाइगर बहुत ही सतर क्रहता है यदि उसे जरा साभी शक हो गया तो समझ लो सभी गए काम से नत्तु कां अपने स्थान पर खड़ा हुआ उसने अपने सभी साथियों पर नज़र डाली बॉस मेरे मस्तिष्ट में बहुत ही जबरदस योजना आई है हम न टाइगर पर हमला ही करेंगे बस होटल के समीब एक गरीब बस्ति को आग लगा देंगे अपनी पूरी योजना बताओ बॉस चक्रा उठा उसकी समझ में नहीं आया कि आखे नत्तु कां की योजना क्या है नत्तु कां का चेहरा गर्व से चमक रहा था च्छापा मार तरीका होगा बस्ति में आग लगने की सूचना टाइगर और मूर्खा नन को मिल जाएगी और वह उस बस्ति तक अवश्य पहुँचेगा बस हम लोग एक दम से हमला कर देंगे टाइगर किसी कीमत में बच नहीं सकता बस्ति में आग लगाने का मतलब सभी लोगों का ध्यान बस्ति की और आकरशित कर देना है पुलिस अधिकारी और टाइगर सूचना पाते ही बस्ति की और चल देंगे बस हमें टाइगर के बाहर निकलने का इंतजार रहेगा सभी व्यक्ति उस पूरी योजना पर सोचने लगे बॉस नत्तु कां की योजना वाकई जोरदार है हम लोग अपना विशन रात बारा बजे शुरू करेंगी सही समय रहेगा सभी आदमी गहरी निन में सोच चुके होंगे रात ठीक बारा बजे बॉस के आदमी बस्ती के समीप अंधकार में एक किनारे परस्तिती का जैजा लेने लगे बस चारो और सन्नाटा है यदि इजाजत हो मैं ओपरेशन शुरू करूँ जाओ बस्ती में आग लगा दो नत्तु खां मन ही मन खुश होता हुआ रात के अंधेरे में बस्ती के और बढ़ा बॉस मेरी युजना को मान गए यदि पूरी तरह सफल हो गई तो मैं कमांडर हो जाओंगा नत्तु खां एक जोपड़ी की निकट पहुँचा और माचिस निकाली जो ही जोपड़ी में नत्तु खांने आग लगाई वैसी ही अंधकार में एक कुत्ता भौका अब भागना चाहिए नत्तु खां भागा कुत्ता उस पर जपट पड़ा अह मार डाला अबे छोड़ तेज हवाके जोपड़ी से दूसरी जोपड़ी के और फ्यालती चली गई आग का शोर सुनकर जोपड़ी के भीतर सोहे हुए आदमी बाहर निकल भागे आग बचाओ पानी लाओ जल्दी अपने अपनी जोपड़ी से बाहर निकलो जल्दी आग के लप्टे उची उची उठने लगी जोपड़ी के भीतर से औरते बच्चे बुढे निकल निकल कर भागे मेरे बच्ची को बचाओ यह आग कैसे लगी हाई मेरी सलमा हाई मेरा बच्चा सभी व्यत्ती एक स्थान पर जमा हो गए फिर उन्हें नत्व कहां और कुत्ता नजर आ गए वो देखो कुत्ते ने किसी को पकड़ लिया है देखो देखो कौन है आँ बचाओ कुछ लोगों न आग कैसे लगी चल कर देखें चलो होटल का मैनेजर अपनी कार द्वारा बस्ती के और चल दिया टाइगर और मुर्खानन की कार मैनेजर की कार से काफी बीचे थी होटल की पास में छुपे हुए बॉस के आदमी ने ट्रांसमेटर द्वारा बॉस को सूचना दी हेलो हेलो टाइगर और मुर्खा नंग कार द्वारा चल पड़े हैं, तैयार रहें ओVER, सडक ब्लॉक कर दो और जैसे ही कार से निकले गोलियों से भून दो और बॉस के आद्मियों ने रोल ब्लॉक करने के लिए सडक पर पथरों के टुकरे रख दिये थे होटल मेनेजर कार लिये हुए पहुचा पत्थर सडक पर लगा दिये किस की शरारत है सडक के दोनों और अंधेरे में बॉस के आदमी छिपे थे कार से बाहर निकलते हुए मेनेजर को टाइगर समझा और फाइरिंग शुरू कर दी टाइगर ने सडक के किनारे कार रोकी और अंधेरे में फूर्ती से चलांग लगा दी उसे छटी इंद्री खत्रे का एहसास करा रही थी लगता है मेरे लिए कोई जाल बिचाया हुआ है टाइगर के चलांग लगाते ही मूर का नंजने भी चलांग लगा दी मुझे फाइरिंग की और ही बढ़ना चाहिए टाइगर फाइरिंग वाली दिशा में बढ़ा यदि एक भी पल्ले पढ़ गया तो एक एक कत दिया पाचा कर दूँगा जब उन्होंने कार को बूरी तरह गोलियों से चलनी कर दिया तो वे वापसी के लिए भागे सब लोग भागो हम लोग पूरी तरह सफल रहे हैं टाइगर सभी लोगों का पीछा करता हुआ एक कुएं के पास जंगल में पहुँचा कमाल है कुएं के पास तक तो सभी दिखाई दे रहे थे अजानक लाजाने कहां गायब हो गए टाइगर आसपास उन सभी लोगों को खोशता रहा उसकी मेहनद सफल नहीं हुई हम दिन में आऊंगा तब देखूंगा कि क्या चक्कर है साथी तयार होकर आऊंगा प्रातकाल टाइगर होटल पहुँचा वह बहत ठका हुआ था अरे बॉस आप कहां चले गए थे मेरी तो जान ही सूख गई थी फिलहाल जान सुखाने की जरूरत नहीं टहलने गया था टहलने में इस परकार कपड़े फट नहीं जाते और ना चेहरे पर धूल मिट्टी चिपक जाती है मैं फ्रेश होना चाता हूँ तब तक तुम नाश्टा मंगा लो मूर्खा नन बॉस के कुछ भी ना बताने से मन ही मन परेशान हो गया वह फोन के और बढ़ा हेलो हाँ हमारे कमरे में नाश्टा कॉफी भेज दो टाइगर तरो तजा होकर कमरे में आया मैं मूर्खा नन के साथ नाश्टा करने लगा मैं अपरादियों का पीछा करता हुआ उनके अड़े पर पहुँच गया था लेकिन अभी अड़े का पता नहीं रख पाया अड़े तक पहुँच गये और अड़े का पता नहीं चल पाया मैं समझा नहीं बॉस टाइगर ने नाश्टे के दोरान मूर्खानंद को समझाया आँ बॉस तब तो उन लोगों को तलाश करने में बहुत अधिक सतर्पता का ध्यान रखना पड़ेगा हाँ जंगल में परविष्ट होते ही उन्हें मालूम हो जाएगा बहुत ही सावधानी से उन पर हाट डाला जाएगा वरना वे लोग हाथ में आकर निकल सकते हैं टाइगर और मूर्खानंद उस जंगल के समीब वाली बस्ती में वहुचे एक बुजुर्ग आदमी से टाइगर ने पूछा जनाब आदी मैंने बहुत से व्यक्तियों से पूछा है इन जंगलों के बारे में वे लोग जिन भूत प्रितों का अड़ा इस जंगल में बताते हैं सभी लोगों ने सची कहा है मैंने तो भूतों को इस जंगल में अपनी आँखों से देखा है टाइगर को विश्वास हो गया कि अड़ा उनी जंगलों में है आपने भूतों को कहां देखा है जंगल के बीच राजा मिर्नाल सैन के महल के खंडर है उनी में मैंने भूतों को देखा है बस्ती का कोई भी भूला भटका कोई यदी उस ओर पहुँच जाता है तो उसकी लाश मिलती है बस्ती वालों ने उस खंडर का नाम भूत महल रख रखा है आपके बताने का बहुत बहुत शुक्रिया खुदा हाफिज टाइगर और मुर्गानन जंगल के किनारे पहुँचे बॉस हम लोग अपरादियों की नजर में आ सकते हैं हाँ आज की रात इन जंगलों को पहुचे फिर वे उन खंडरों की और बढ़ने लगे जिने बस्ती वाले भूत महल कहते थे बॉस कितनी भयंकर आवास सुनाई दे रही है हाँ आवाज वारी दिशा में बढ़ो अंधेरे में वे टोटोलते टोलते हुए आगे बढ़े हुँ हाँ यह सारा जंगल हमारा है जो कोई हमारे करीब आएगा बे मौत मारा जाएगा बॉस आप यह आवाज सुन रहे हैं हाँ सुन रहा हूँ टाइगर और मुर्खा नन को खंडरों के उपर दो भूत दिखाई दे गए दोनों हड्डियों के ढाचे थे वहीं से आवाजे उबर रही थी बड़ी भैंकर आ है हमारी और ही आ रहे हैं यस टाइगर एक व्रिक्ष के पीछे चुप गया मुर्खा नन भी एक व्रिक्ष के पीछे जा चुपा यह जंगल हमारा है जो भी यहां आएगा वह जिंदा वापस नहीं जाएगा पूरे जंगल में प्रेतों की भैंकर आवाज गूंज रही थी मुर्खा नन को लगा कि खत्रा सिर पर आ गया है और प्रेत उसे मार डाने के लिए करीब आ रहे हैं आज आओ प्रेतों मैं तुमसे टकराने के लिए तयार हूँ दोनों प्रेत खंडरों से निकल कर उसी कुवे तक आ गए जहां कल रात ताइगर ने सभी आद्मियों को गा गया उसमें से कुछ व्यक्ति सैनिक वर्दी में उतरे यहां पर इन सैनिकों का क्या काम भूतों के जिस्म से निकलने वाले प्रकाश में टाइगर ने देखा कि एक एक करके सभी सैनिक कुवे में कूद गए हम यदि मैंने अपनी आँखों से देखा नहोता तो आसानी से व गूज रही थी कुछ देर पस्टात खाली ट्रक वापस चला गया टाइगर और मुर्खा नन कूएं की और बड़े तुम आसपासी छिपे रहो यदि मैं एक घंटे तक ना आया तो तुम सूच ना दे दे रहा ओल्राइट बॉस टाइगर ने कूएं में जहांका अंधकार क सिवा उसे कुछ भी न दिखाई दिया मुझे कूए की भीतर पहुंच जाना चाहिए टाइगर ने नीचे छलांग लगा दी टाइगर को उपरी बटन के बारे में मालूम नहीं था इसलिए नीचे पहुंचते ही खत्रे का अलाम बज उठा नीचे स्पंज की कारण टाइग तुम लोगों की मौत टाइगर का नाम सुनते ही उनकी आखे विसमे से फट गई वे टाइगर पर आकरमन करने के लिए सोच पाते उससे पहले ही टाइगर उन पर जपट पड़ा एक लंबी छलांग में टाइगर ने उन दोनों की गर्दन पकड़ ली आह बचाओ टाइगर दरवाजी की और आया उसने दरवाजा खोला यहां पर कोई बाहरी आदमी तो नहीं आया नो दरवाजा खटकटाने वाले सैनिक दूसरी और दोड़े टाइगर पीछे वाले सैनिक पर जपटा टाइगर ने उसे चीखने की मोहलत न दी उसे घसीटता हुआ अंदर कमरे में ले गया और उसकी वर्दी उतारी अब वह सैनिक वर्दी में सैनिको जैसा था मूर्खा नंद एक घंटे तक प्रतिक्षा करता रहा और फिर वह मिलिटरी सीक्रेट सर्विस की चीफ से मिला मेरा खयाल है कि अपराधियों का बहुत बड़ा अड़ा है यदि पूरी फोर्स क बड़ा बना रखा है सभी पाकिस्तानी सैनिक हैं एक बड़े सी हौल में मीटिंग हो रही थी पाकिस्तानी सैना का जनरल मंच पर खड़ा हुआ अपनी योजना को समझा रहा था आज से तीसरे दिन हमारी सारी सेना सीमा पर आ जाएगी आजात कश्मीर में हमने ऐसी सिथी पैदा कर दी है कि यहां के लोग बगावत पर उतराएंगे भारती सैनिक उन लोगों को संभालेंगे और हमारी सेना हमला करेगी बस कश्मीर पर हमारा कबजा होगा सुलेमान तुम्हारा खेल खत्म हो चुका है आजात कश्मीर पर कबजा करने का खयाल छोड़ दो जनरल न हाल में आ गई फोर्स के साथ मूर्खा नन्वी था सभी लोगों ने गिरफतारी देने में अपनी भलाई समझी एक डाइरी में सभी अड़ों के बाग्यों के नाम थे वह भी अधिकार में ले ली गई सभी को गिरफतार कर लिया गया आज आप दोनों की वज़े से देश मे इतनी बड़ी बगावत होने से बच गई धन्यवाद ये तो हमारा फर्स था तो यह थी टाइगर सीरीज की एक मज़ेदार कॉमिक्स ऐसी ही मज़ेदार कॉमिक्स के लिए बने रहे मेरे साथ और हाँ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यव प्राइब